हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं हूं दीपक फ्रॉम LearnoHub, जहां पे आप सीख सकते हैं मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी के सारे कॉन्सेप्ट्स, वो भी एकदम फ्री में, ओनली एट LearnoHub.com। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्या है हमारे पास? इंटीग्रेट दी फंक्शन। कौन सा फंक्शन है? Tan square of two x minus three. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे इंटीग्रेशन के फॉर्म में लिख लेंगे, integral tan square of two x minus three, ठीक है, यहां पे dx लिख लूंगा। क्यों? क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू x उसका हमें इंटीग्रेशन करना है। अब देखिए यहां पे ध्यान से, टेन स्क्वायर का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला हमें नहीं पता है, तो हम टेन को किसमें कन्वर्ट करेंगे? यस, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज करके हम टेन को कन्वर्ट करेंगे सेक में। तो हम ऐसे लिख सकते हैं sec square of two x minus three minus one d x. Tan square का ये फॉर्मूला है, ठीक है। अब देखिए सेक का इंटीग्रेशन का फॉर्मूला हमें पता है, लेकिन ये टू एक्स माइनस थ्री है उसको हम सब्सटीट्यूशन मेथड से अज्यूम करेंगे। क्या करेंगे? अज्यूम करेंगे। तो यहां पे हम ले सकते हैं let t is equal to two x minus three, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, dt is equal to two d x. अब ध्यान से देखिए, ये जो टू एक्स माइनस थ्री है उसके लिए मैंने जो t अज्यूम किया है वो मैंने सिर्फ इस टर्म के लिए किया है, ठीक है। तो ये t वाला है, ये इसके लिए, ये वन के लिए पॉसिबल नहीं है, तो हम सिर्फ t की वैल्यू जो है वो यहां पे रखेंगे, इसके लिए हम वन dx ही लेंगे। तो यहां पे हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ dx है तो dx is equal to dt by two, ठीक है, ये हो गया। तो ये इक्वेशन जो है हमारा वो कुछ इस तरह से हो सकता है, integration of sec square of two x minus three ये dx minus one d x, लेकिन उसका भी इंटीग्रेशन आ गया समझ में। अब देखिए सेक स्क्वायर एक्स, उसको तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, sec square two x minus three is t, तो यहां पे मैं t लिख सकता हूं, यहां पे dx minus लेकिन देखिए dx की जगह पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे dx is dt by two, तो यहाँ पे dx नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा dt by two. आ गया समझ में? तो यहाँ पे आएगा dt by two. One में तो हमें कुछ चेंज करना ही नहीं है, वन का तो इंटीग्रेशन इजी है, वन का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, यस x हो जाएगा, विच इज इक्वल टू, अब देखिए ये जो टू है वो बाहर आ जाएगा, तो यहां पे आएगा वन बाई टू, और integration of sec is yes tan t minus x plus c. आ गया समझ में? अब one by two tan of t की वैल्यू है two x minus three minus x plus c. आ गया आंसर हमारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं क्या है हमारे पास। Integrate the function sec square seven minus four x. क्या करेंगे? यस, इंटीग्रेशन करेंगे इसका। Integral of sec square seven minus four x हो गया। नहीं, यहां पे dx लिखना पड़ता है कंपलसरी। क्यों? क्योंकि विथ रिस्पेक्ट टू x हमें इसका इंटीग्रेशन करना है। अब यहां पे देखिए इसका फॉर्मूला हमें इंटीग्रेशन का मालूम है, लेकिन ये सेवन माइनस फोर एक्स है उसको हम ले लेंगे let t is equal to seven minus four x, ठीक है। तो यहां पे हो जाएगा dt is equal to seven का डेरिवेटिव क्या होता है, यस जीरो होता है, माइनस फोर एक्स है उसका derivative yes minus four d x, लेकिन यहां पे सिर्फ dx है तो हम क्या करेंगे, dx कर लेंगे। dx is equal to dt by four minus four, तो यहां पे हम लिख सकते हैं माइनस वन बाय फोर। तो dx की वैल्यू क्या आ गई, yes minus one by four d t. तो ये वैल्यू यहां पुट कर लेंगे, t is equal to seven minus four यहां पे कर लेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा हमारा, ये जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह हो जाएगा, sec square seven minus four x क्या है, t है, तो यहां पे हम t ले लेंगे। dx की जगह पे क्या लिख सकते हैं, ये रहा minus one by four d t, minus one by four तो बाहर आ जाएगा, क्यों, क्योंकि कांस्टेंट है, minus one by four d t हो गया यहाँ पे। अब देखिए इसका हम यहाँ पे इंटीग्रेशन करेंगे, minus one by four sec square t क्या हो जाएगा, yes tan t plus c. तो क्या हो गया यहाँ पे minus one by four tan का टेन ही होगा और t is seven minus four x, Seven minus four x plus c. कौन सी मेथड थी? सब्सटीट्यूशन मेथड। लेकिन एग्जाम में आप क्या कर सकते हैं, एमसीक्यू में अगर आ रहा है तो ये आपको टी रख के करने की जरूरत नहीं है। सेक की फॉर्मूला होगी टेन टी और इसका डेरिवेटिव कर दीजिए, क्या हो जाएगा? यस, माइनस फोर होगा। लेकिन इंटीग्रेशन है, अल्टीमेटली क्या है ये? इंटीग्रेशन है, तो वो जो नंबर बनेगा वो नीचे आ जाएगा। देखिए माइनस फोर नीचे आ गया तो ten seven minus four x आ गया समझ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं क्या है। Integrate the function sine inverse x divided by square root of one minus x square. अब सबसे सिंपली सबसे पहले तो हम इसको लिख लेंगे इंटीग्रल में, sine inverse x by square root of one minus x square d x. देखिए डिवीजन पॉसिबल नहीं है, मैंने बताया हुआ है कि डिवीजन मल्टीप्लिकेशन कुछ भी हो आपको उसको दूर करके सिंपल फॉर्म में लाना है, ठीक है, प्लस माइनस होना चाहिए सबके बीच में, डिवीजन पॉसिबल नहीं है। लेकिन सब्सटीट्यूशन मेथड के हिसाब से यहां पे इसका अगर मैं डेरिवेटिव करूंगा, डेरिवेशन करूंगा तो ये आंसर आएगा, ठीक है। कैसे बताता हूं, यहां पे किसी एक टर्म को हमें टी लेना पड़ेगा, इसी को लेंगे, क्यों बताता हूं। Sine inverse x is equal to t, यहां पे लिख लूंगा लेट, क्यों? क्योंकि साइन इनवर्स एक्स का जब हम डेरिवेशन करते हैं तो क्या आता है answer? Yes, one by square root of one minus x square d x is equal to d t, ठीक है। फंक्शन के अंदर ही उसका डेरिवेटिव छुपा हुआ होता है सब्सटीट्यूशन मेथड में, तो इसका डेरिवेशन किया तो हमें ये आंसर मिल गया। तो ये वाली जो टर्म है one by one minus x square, square root of one minus x square d x d t हो जाएगी, और साइन इनवर्स एक्स क्या हो जाएगा? टी हो जाएगा। तो यहां पे इसको हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या लिख सकते हैं? Sine inverse x is t and one by square root of one minus x square d x is equal to d t. तो ये पूरी टर्म जो है वो क्या हो गई? डी टी। तो हमारा आंसर टी डी टी हो गया यहाँ पे। अब हम इंटीग्रेशन करेंगे इसका तो क्या आंसर आएगा? टी का integration, yes, t square by two plus c. लेकिन टी की वैल्यू क्या है? साइन इनवर्स एक्स, तो साइन इनवर्स एक्स की पावर में two divided by two plus c, आ गया आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 24 देखिए क्या है, integrate the function Two cos x minus three sine x whole divided by six cos x plus four sine x. देखिए कितना बड़ा फंक्शन लग रहा है, लेकिन उतना ही इजी है। कैसे बताता हूं। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन कर लेंगे इसका, two into cos x minus three into sine x divided by six cos x. यहां पे क्या है, six cos x plus four sine x, dx हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे हम यहाँ पे, आप ऐसा ढूंढिए कि कोई फंक्शन का अगर मैं डेरिवेशन कर रहा हूं, या न्यूमरेटर का या डिनोमिनेटर का, किसी का भी अगर मैं डेरिवेशन कर रहा हूं तो कोई एक दूसरा या तो न्यूमरेटर मिल रहा है या तो डिनोमिनेटर। हम सबसे पहले क्या डिनोमिनेटर ही देखेंगे, क्यों? क्योंकि मान लीजिए उसका मैंने डेरिवेटिव किया तो उसका आंसर ऊपर होगा तो dx भी पास में मिलेगा। तो क्या करेंगे हम, इसको डेरिवेशन करेंगे। लेकिन यहां पे देखिए, यहां पे टू है, ये थ्री है, तो हम सबसे पहले इस तरह लिखेंगे two cos x minus three sine x is equal to two common निकाल लीजिए, तो क्या हो जाएगा, yes three cos x plus two sine x. Derivation करने पर देखिए कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस साइन, तो देखिए माइनस थ्री साइन आ गया। साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस एक्स, तो यहाँ पे टू कॉस एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली किसे हम टी लेंगे, यस ये नीचे जो इतना फंक्शन है उसको हम टी ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूं let three cos x plus two sine x is equal to t. अब क्या करेंगे, डेरिवेशन करेंगे जल्दी से, तो क्या हो जाएगा, कॉस का derivation yes minus three sine x plus sine का तो कॉस ही होता है, तो टू कॉस एक्स आ जाएगा, लेकिन सबका dx is equal to d t आ गया समझ में। तो ये जो वैल्यूज है वो यहां पे पुट करेंगे हम, तो क्या हो जाएगा यहां पे, यहां पे हमारा आंसर कुछ इस तरह आएगा, two cos x minus three sine x, two cos x minus three sine x d x is equal to d t. तो ये ऊपर वाली पूरी जो टर्म है वो हमारी डी टी हो जाएगी, ठीक है। ये टू है वो निकल के बाहर आ जाएगा, तो ये वन बाय टू हो गया, ठीक है। और नीचे वाली जो टर्म है three plus cos two x वो तो टी है। आ गया समझ में इतना। अब क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन करेंगे, one by two is one by two, Integration one upon t का इंटीग्रेशन क्या होता है? Very easy, one upon t होता है log of mod t plus c. ये तो कंपलसरी है, c को तो भूलना ही नहीं है, क्यों? कांस्टेंट है। Log ऑफ mod t, तो log of mod t, t की वैल्यू तो ये रही यहाँ पे three cos x plus two sine x mod x plus c. आ गया आंसर, वेरी इजी। लेकिन आपको क्या करना है, हमेशा ये देखना है कि किसी का डेरिवेशन कर रहा हूं तो उसी फंक्शन में मुझे आंसर मिल रहा है कि नहीं। मोस्टली आपको मिल जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और आपको उस तरह से बनाने की कोशिश करनी है, फॉर्मूलाज याद होने चाहिए आपको अच्छे से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन 25 क्या है, इंटीग्रेट द फंक्शन। कौन सा है फंक्शन, देखिए यहाँ पे 1 divided by cos square x into 1 minus tan x whole square. सबसे पहले कुछ सोचना नहीं है, क्या करेंगे, इंटीग्रेशन लिख लेंगे यहाँ पे, integral of cos square x 1 minus tan x whole square. अब देखिए यहाँ पे dx भी लिखना होता है, ठीक है। ध्यान से देखिए इस फंक्शन में आपको किन किन का डेरिवेशन पता है, सबसे पहले इंटीग्रेशन पता है। देखिए tan का हमें इंटीग्रेशन नहीं पता, कॉस का भी नहीं पता, तो क्या करेंगे, इनको कन्वर्ट करेंगे। अब देखिए कि किसका डेरिवेशन पता है आपको, tan का पता है मुझे, क्या होता है, यस tan का होता है sec square x, लेकिन यहां पे तो है ही नहीं, तो कन्वर्ट करेंगे हम किसी को। ये देखिए cos square x है, अगर मैं उसको 1 बाय cos square x क्या होता है, यस sec square x, तो इसका हम कुछ इस तरह लिख सकते हैं, इस फंक्शन को 1 बाय cos is sec, तो यहां पे ऐसे हो गया और नीचे बच गया 1 minus tan x whole square d x. तो अब देखिए हमारा फंक्शन कुछ इस टाइप का हो गया है कि किसी एक फंक्शन का मैं अगर डेरिवेशन कर रहा हूं, इंटीग्रेशन नहीं डेरिवेशन, तो मुझे दूसरा फंक्शन मिल रहा है। तो ये तो सब्स्टिट्यूशन मेथड हो गई। क्या करेंगे, यस जो बड़ा फंक्शन है, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था जब पहला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, जो भी आपको बड़ा फंक्शन दिख रहा है, ये वाला बड़ी टर्म दिख रही है, उसको टी अज्यूम कर लो। ये बड़ी टर्म है उसको हम टी अज्यूम कर लेंगे। तो 1 minus tan x is equal to t ले लिया। अब इसका डेरिवेशन करना है, ठीक है, 1 का 0 हो जाएगा, माइनस टेन का यस Sec square x d x is equal to d t, ठीक है। लेकिन यहाँ पे तो पॉजिटिव है डी एक्स, ठीक है, तो इसको हम पॉजिटिव कर लेंगे। कैसे? Sec square x d x is equal to minus d t. आ गया समझ में? अब देखिए ये सारी वैल्यूज यहाँ पुट कर लेंगे तो हमारा आंसर कुछ इस तरह आ जाएगा। इंटीग्रेशन ऑफ ये रहा sec square x d x, तो क्या है माइनस डी टी, ये माइनस डी टी लिख ले रहा हूं यहाँ पे मैं। और क्या है one minus tan x is t, तो ये तो टी हो गया, टी स्क्वायर, लेकिन one minus tan x d x और डी एक्स की जगह पे तो ऑलरेडी डी टी आ गया, सब हो गया हमारे पास। ये माइनस बाहर आ जाएगा और ये जो टी स्क्वायर है ये आ जाएगा ऊपर, टी स्क्वायर डी टी, लेकिन पॉजिटिव था नीचे, ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। और पावर आ गई, अब तो इंटीग्रेशन आता है हमें, कैसे करेंगे? Yes, minus of t raise to minus one, और ये माइनस वन है वो नीचे भी आएगा और ये हो जाएगा डी टी का सी, ठीक है। ये माइनस माइनस पॉजिटिव हो जाएगा और t raise to minus one है तो हम उसको वन बाई टी भी लिख सकते हैं, तो आंसर आ गया one by t plus c. लेकिन आंसर में पुट भी करेंगे वैल्यू किसकी, टी की value, yes one minus tan x, तो आंसर आ गया one upon one minus tan x plus c. Very easy. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 क्या है? Integrate the function cos of root x divided by root x. सबसे पहले कुछ सोचना ही नहीं है हमें, इंटीग्रेशन लिख लेंगे, cos of square root of x upon root x d x. Cos x का इंटीग्रेशन पता है, लेकिन ये रूट एक्स का कैसे पता है? नहीं पता, ऐसे साथ में नहीं पता हमें, ठीक है। तो क्या करेंगे, रूट एक्स को हम टी ले लेंगे, तो रूट एक्स का डेरिवेशन होता है, यस याद होना चाहिए, one upon two root x d x is equal to d t. अब आप बोलोगे कैसे लिख लिया डायरेक्ट, यहां पे बताता हूं सॉल्व करके। देखिए रूट एक्स है तो उसको मैं x raise to one by two लिख सकता हूं, यस और नो। तो इसका करिए, अब डेरिवेशन करते हैं तो पावर माइनस हो जाती है, x raise to one by two minus one, ठीक है। और जो हमारी पावर है वो आगे भी आती है, वन बाई टू आगे आ गई और माइनस हो गया, is equal to d t. अब देखिए one by two is one by two, x one by two में से माइनस वन कीजिए, क्या हो जाएगा, x raise to minus one by two d x is equal to d t. अब माइनस वन बाई टू है, पहले तो वन बाई टू मतलब रूट, ठीक है, और माइनस है तो नीचे आ जाएगा रूट, तो one upon two root x आ गया। देखिए one upon two root x, तो ऐसे आया, ये याद रख लेना है, रूट एक्स का डेरिवेशन होता है one upon two root x. चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए one upon two root x d x is equal to d t, one upon root x है, one upon two root x है, तो हम रूट टू को हटा लेंगे यहाँ पे, तो one upon root x d x is equal to two d t, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई one upon root x d x is equal to two d t, और कॉस ऑफ रूट एक्स तो टी है, तो ये हमारा फंक्शन है कुछ इस तरह बन जाएगा। यहां पे लिखेंगे हम integration of cos root x तो टी हो गया, और one upon root x d x is equal to two d t हो गया, टू डी टी, लेकिन टू बाहर आ जाएगा, ठीक है, वेरी इजी। अब टू ऑफ कॉस का इंटीग्रेशन क्या होता है? जी हाँ, साइन होता है, sine x plus c. Cos x का साइन एक्स होता है, लेकिन कॉस टी का साइन टी होता है, ठीक है, ये टी आएगा यहां पे। अब देखिए क्या करेंगे, yes, two of two into sine t की वैल्यू कहाँ है, root x, root x plus c, आ गया आंसर, बहुत इजी है। चलिए फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 27 क्या है, integrate the function square root of sine two x into cos two x. Very easy, सबसे पहले इंटीग्रेशन ही लिख लेना है, कुछ सोचना ही नहीं है हमें। Sine two x into cos two x, यहां पे डी एक्स आ जाएगा। अब देखिए कौन सा फंक्शन है जिसको मैं टी ले सकता हूं। देखिए हमेशा हमें क्या करना है, जो रूट वाला फंक्शन है ना उसी को टी लीजिए, तो थोड़ा इजी हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहां पे sine two x is equal to t ले लेते हैं, ठीक है। तो यहां पे लिख लूंगा let sine two x is equal to t. तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, साइन टू एक्स तो होता है cos two x is equal to, is equal to नहीं, cos two x d x is equal to d t, लेकिन टू एक्स भी, टू एक्स का भी तो डेरिवेशन करना है, तो टू एक्स का हो जाएगा टू। आ गया समझ में? देखिए क्या किया, ये जो रूट वाला फंक्शन है sine x, sine two x, उसे टी ले लिया, उसका डेरिवेशन करेंगे तो two cos two x d x d t आ गया। लेकिन यहां पे क्या है, cos two x d x, तो हमें इतना ही चाहिए, तो ये टू को ये साइड ले लेंगे हम, ठीक है। तो cos two x d x is equal to d t by two हो गया फंक्शन हमारा। तो ये जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह हो जाएगा, ठीक है। Integration of root square root of क्या आ जाएगा, Sine two x is t, ठीक है, और cos two x d x is d t by two. तो टू है उसको तो हम बाहर भी लिख सकते हैं, ठीक है, one by two integration of root t है तो उसको तो हम t raise to one by two भी लिख सकते हैं। तो ये फंक्शन कुछ इस तरह से हो गया। इंटीग्रेशन करेंगे अगर तो one by two t raise to one by two क्या होगा इंटीग्रेशन, सिंपल ही होगा इंटीग्रेशन, पावर में एडिशन होगा। T raise to one by two है तो पावर हो जाएगी हमारी t raise to three by two, और जो पावर आई वो नीचे भी तो लिखनी है, तो three by two plus c हो गया इंटीग्रेशन। देखिए तो टू है वो ऊपर जाएगा, सो क्या हो जाएगा, टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास सिर्फ बचेगा वन बाई थ्री। टी की क्या वैल्यू है, what is the value of t, sine two x. तो यहाँ पे हम लिख लेंगे साइन टू एक्स जिसकी पावर है three by two plus c. आ गया आंसर हमारा, वेरी इजी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 28 है यहाँ पे, integrate the function cos x divided by square root of 1 plus sin x। Very easy. सबसे पहले तो क्या करना है हमें, कुछ नहीं करना है, cos x divided by square root of 1 plus sin x dx, जो भी है उसको इंटीग्रेशन में लिख लेना है। अब देखिए किसी का अगर मैं डेरिवेशन कर रहा हूं तो दूसरा टर्म या दूसरा फंक्शन मिल रहा है यहाँ पे। देखिए नीचे से बड़ी टर्म कौन सी है उसको लीजिए, साइन एक्स का डेरिवेशन करूंगा तो कॉस एक्स आ जाएगा। तो जो बड़ी टर्म है हमारी ये वन प्लस साइन एक्स, उसको हम टी ले लेते हैं। तो लेट लिख लूंगा यहाँ पे, let one plus sine x is equal to t. तो क्या हो जाएगा, वन का डेरिवेशन जीरो, साइन एक्स का cos x, cos x dx is equal to d t. तो cos x dx dt आ गया, one plus sine x is t. तो ये हमारा फंक्शन है कुछ इस तरह से हो जाएगा, cos x dx is d t and square root of one plus sine x is t, और बस हो गया। तो हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं, d t by t raise to one by two. लेकिन नीचे है अच्छा नहीं लग रहा, ऊपर लेके आते हैं उसे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे integration of t raise to minus one by two, one by two नीचे था तो टी रेस टू ऊपर minus one by two d t. और इसका इंटीग्रेशन तो हमें बहुत इजीली आता ही है, कैसे करेंगे, पावर ऐड हो जाएगी तो आंसर हो जाएगा t raise to one by two और नीचे भी वन बाई टू plus c, plus one add करेंगे तो वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये टू ऊपर आ जाएगा, तो two, what is the value of t, t is one plus sine x, one plus sine x raise to one by two plus c. लेकिन आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, टू वन बाई टू मतलब तो क्या होता है, square root one plus sine x plus c, ठीक है। अब देखिए गलती ये भी मत कीजिए, जब इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन हम दूर कर रहे हैं तभी सी लिखना है, ठीक है। कभी-कभी हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन भी लिखते हैं, सी भी लिखते हैं, तो वो रॉन्ग है, तो ऐसे सी बाद में लिखना है। तो ये रहा आपका आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29 क्या है हमारे पास, integrate the function cot x into log of sine x. देखिए तो सबसे पहले तो हमें पता है क्या करना है, integration cot x into log of sin x dx, ठीक है। अब पहले मैंने आपको बता दिया है कि जब भी log x है उसको t ले लेना है, ठीक है। लेकिन यहां पे log x नहीं है, मान लीजिए कि log sin x को मैं t ले लेता हूं, ठीक है, तो क्या होगा, log x का तो होता है वन अपॉन एक्स, लेकिन यहां पे वन अपॉन एक्स है ही नहीं, तो क्या करेंगे हम, सबसे पहले जो sin x है उसको t ले लेंगे। तो ये क्यों लेंगे साइन को, क्यों कॉट को नहीं लेंगे, क्योंकि कॉट का अगर मैं डेरिवेशन करूंगा तो यहां पे कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन साइन का करूंगा तो कॉस आएगा, और कॉट को हम कॉस में कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे, कॉस बाय साइन, ठीक है। तो इसीलिए sine x is equal to हम टी ले लेंगे, लेकिन साइन एक्स का डेरिवेशन क्या होगा पता है सबको, yes, cos x d x is equal to d t हो जाएगा। अब ये जो फंक्शन है उसको हम कॉस में कन्वर्ट करेंगे, कैसे बताता हूं, यहां पे देखिए इज इक्वल टू लिख लेता हूं, यहां पे इंटीग्रेशन कॉट है तो उसको तो हम cos x by sine x लिख सकते हैं, हाँ जी लिख सकते हैं, log of sine x dx हो गया यहाँ पे। तो अब देखिए मैं अगर वैल्यू पुट कर रहा हूं cos x dx, ये cos x dx multiplication में ही है सब कुछ, क्या हो जाएगा dt हो जाएगा। तो यहां पे हम पीछे लिख लेते हैं dt, cos x dx is dt। अब क्या बच गया log of sin x, तो log of, लेकिन sin x तो t है, तो यहां पे हमने t लिख लिया, तो log of t, और यहां पे नीचे भी sin x बचा है, लेकिन sin x तो t है, तो ये हो गया। तो ये हमारा फंक्शन था वो कुछ इस तरह से बन गया, ठीक है, अब देखिए लॉग का इंटीग्रेशन करना है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये डिवीजन में आ रहा है। अब डिवीजन में आ रहा है, अब मैंने बताया है लॉग एक्स को क्या ले लेते हैं हम, t ले लेते हैं। तो यहाँ पे लॉग t है तो उसको हम u अज्यूम कर लेंगे। तो हम अज्यूम करेंगे let log t is equal to u ले लेते हैं। इसका डेरिवेशन करेंगे तो log t का होगा one upon t d t is equal to d u. ठीक है, तो ये फंक्शन है फिर से चेंज होगा, क्या होगा, इंटीग्रेशन ऑफ लॉग t मतलब तो u हो गया, और one upon t d t, one upon t d t is d u, तो यहाँ पे डी यू हो गया। तो ये तो बहुत इजी है, u का with respect to u derivative, derivative नहीं, अब इंटीग्रेशन करेंगे, यहाँ पे डेरिवेटिव किया, यहाँ पे डेरिवेटिव डेरिवेशन किया, यहाँ पे इंटीग्रेशन करेंगे, तो u with respect to u integration होगा u square by two plus c, लेकिन u की क्या है वैल्यू, लॉग t, तो log of t whole square by two plus c, लेकिन t की भी तो कुछ वैल्यू है, ये रही sin x, तो यहाँ पे लिख लेंगे log of sin x to power two divided by two plus c। अब यहाँ पे हमने दो बार सब्स्टिट्यूशन मेथड की, देखिए बताता हूं फिर से, cot into log of sin x, अब log x नहीं है, log of sin x है, तो उसके अंदर जो sin है उसको t लिया, डेरिवेशन किया, cos dx आया, cos है नहीं तो cos में कन्वर्ट किया cos by sin cot को, तो cos dx log t dt by t हो गया। अब देखिए मैंने बताया हुआ है log x को हम t अज्यूम करते हैं, लेकिन log t है तो उसे u अज्यूम कर लिया, तो one upon t dt is equal to du हो गया। ठीक है, उसका इंटीग्रेशन किया, जो उसमें u की वैल्यू थी वो रखी, फिर t की वैल्यू थी वो रख ली, आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है, integrate the function sin x divided by one plus cos x. क्या करेंगे, yes, integration of sin x divided by one plus cos x dx। इसी के अंदर इसका डेरिवेशन छुपा हुआ है फंक्शन के अंदर। देखिए cos x का अगर मैं डेरिवेशन करूंगा तो क्या आ जाएगा, माइनस साइन एक्स, यहाँ पे साइन एक्स ऑलरेडी है, तो बड़ी वाली टर्म बताया था मैंने आपको, हर बार अज्यूम करना है one plus cos x is equal to t, जो बड़ी टर्म है उसको मोस्टली हमें अज्यूम करना है एज अ टी। ठीक है, One plus cos x is equal to t, तो वन का डेरिवेशन जीरो, कॉस एक्स का क्या होगा minus sine x, yes sine x d x is equal to d t. यहाँ पे पॉजिटिव साइन है तो हम पॉजिटिव कर लेंगे इसे, sine x d x is equal to minus d t. तो ये जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह से हो जाएगा, sine x d x is equal to minus d t हो गया यहाँ पे, वन प्लस कॉस एक्स तो टी है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये माइनस बाहर आ जाएगा और integration of one upon t d t. लेकिन one upon t d t तो क्या होता है, yes log of mod t plus c, लेकिन टी की तो वैल्यू है हमारे पास one plus cos x, one plus cos x plus c, आ गया हमारा आंसर, वेरी इजी। चलिए क्वेश्चन नंबर 31 क्या है देखते हैं। Integrate the function sine x divided by one plus cos x whole square. सबसे पहले क्या करेंगे हम, जी हाँ इंटीग्रेशन लिख लेंगे ऐसे, sine x divided by one plus cos x whole square d x. D x क्यों, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स हमें उसका इंटीग्रेशन करना है। अब बड़ी टर्म कौन सी है, वन प्लस कॉस एक्स, ठीक है, उसका डेरिवेशन करूंगा तो वन का जीरो, कॉस एक्स का डेरिवेटिव माइनस साइन, तो इसको हम ले लेंगे टी, तो let one plus cos x is equal to t, तो वन का डेरिवेशन जीरो, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, ठीक है, sine x d x is equal to d t, लेकिन यहां पे पॉजिटिव है तो हम इसे पॉजिटिव कर लेंगे, तो sine x d x is equal to minus d t. तो ये हमारा जो फंक्शन है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, sine x d x is minus d t, यहाँ पे हो गया माइनस डी टी, और one plus cos x is t, तो यहाँ पे हो गया टी स्क्वायर। तो इसे हम कुछ इस तरह भी लिख सकते हैं, माइनस बाहर आ जाएगा, टी स्क्वायर है तो उसे अगर हम ऊपर लेके जाएंगे तो t raise to minus two हो जाएगा डी टी, ठीक है, यहां तक हो गया, आ गया समझ में। देखिए नीचे टी स्क्वायर था, ऊपर लेके गया तो t raise to minus two हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन तो हमें पता ही है, माइनस, ये माइनस का minus, t raise to minus two का integration yes t raise to minus one, और माइनस वन नीचे भी आएगा, plus c, minus minus cancel out, t raise to minus one को हम वन अपॉन टी भी लिख सकते हैं, ठीक है, is equal to one by t की वैल्यू तो है one plus cos x, so answer is one by one plus cos x plus c. आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 32 क्या है देखते हैं। Integrate the function one by one plus cot x, ठीक है, उसको क्या करेंगे, इंटीग्रेशन लिख लेंगे सबसे पहले, one by one plus cot x dx, ठीक है, ये हो गया। बड़ी टर्म कौन सी है, वन प्लस कॉट एक्स, उसको टी ले लूं, ध्यान से देखिएगा, वन प्लस कॉट एक्स को अगर मैं टी ले रहा हूं तो पहले तो उसका डेरिवेशन करेंगे, वन का जीरो, कॉट एक्स का डेरिवेशन क्या होगा, क्या यहाँ पे ऐसी टर्म मिलेगी मुझे जो कॉट एक्स के डेरिवेशन से मिल रही है? नहीं मिलेगी। तो हम क्या करेंगे, इसे साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे। किस में करेंगे? साइन कॉस में कन्वर्ट। तो इसका फंक्शन कुछ इस तरह से हो जाएगा, वन प्लस कॉट एक्स मतलब क्या, cos x by sine x, ठीक है, dx। इंटीग्रेशन करेंगे फिर से, साइन एक्स यहां पे जाएगा क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आपका आंसर हो जाएगा नीचे sine x plus cos x, और ये जो नीचे साइन एक्स था वो ऊपर चला जाएगा, so sine x divided by sine x plus cos x dx. आ गया समझ में? अब देखिए सारी जो हमारे फंक्शन है वो साइन कॉस में कन्वर्ट हो चुके हैं। अब देखिए, अब अगर इसे मैं टी लेता हूं, sine x plus cos x को टी ले अगर लेते हैं तो साइन एक्स का कॉस एक्स होगा डेरिवेशन, जो यहाँ पे है ही नहीं। कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, तो साइन एक्स है लेकिन कॉस एक्स नहीं है हमारे पास, तो क्या करेंगे हम, हम ये करेंगे कि साइन एक्स के लिए कॉस एक्स चाहिए तो कॉस एक्स को हम ऐड करेंगे, और ऐड कर रहे हैं तो सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स, यहां पे मैं लिख लेता हूं sine x plus cos x, समझिएगा इसे ध्यान से, ठीक है। तो साइन एक्स का डेरिवेटिव चाहिए कॉस एक्स, तो यहां पे मान लीजिए मैंने कॉस एक्स लिख लिया, ठीक है। अब लिखा तो मुझे माइनस भी तो करना पड़ेगा, यहां पे मैं माइनस कर लेता हूं, तो हो गया वापस वैसे का वैसा। तो यहां पे तो मेरा साइन एक्स था, ठीक है, साइन एक्स वैसा का वैसा, कॉस एक्स ऐड किया, सबट्रैक्ट कर लिया। सो साइन एक्स का derivative cos x, cos x का क्या चाहिए, माइनस साइन एक्स चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर मैं माइनस साइन एक्स करूंगा तो ये तो कैंसल आउट हो जाएगा। हम क्या करेंगे, प्लस साइन एक्स करेंगे। तो sine x plus sine x two sine x हो गया, ठीक है। लेकिन यहां पे तो एक ही साइन एक्स है, तो यहां पे टू साइन एक्स है, तो उसको कम करने के लिए हमने one by two sine x कर लिया, ठीक है, आया समझ में। तो अब देखिए ये जो पूरी टर्म है sine x plus cos x, इसको यहां डिवाइड कर लेंगे और यहां डिवाइड कर लेंगे। देखिए एक टर्म यहां और एक टर्म यहां, तो आपका आंसर कुछ इस तरह से आएगा। अभी भी हम इंटीग्रेशन ही कर रहे हैं सब में, देखिए dx dx dx, यहां भी dx आएगा विथ रिस्पेक्ट टू, तो one by two Integration sine x plus cos x divided by sine x plus cos x, क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। इसका डिवीजन करेंगे, अब इसको इसके साथ डिवाइड कीजिए तो आंसर आएगा sine x minus cos x divided by sine x plus cos x, ठीक है, डी एक्स। यहां तक क्लियर हो गया। अब अलग अलग इंटीग्रेशन दे देते हैं दोनों को, तो यहां पे हो जाएगा one by two integration of d x, one into d x, d x हो जाएगा, प्लस वन बाई टू, इसको भी दे दीजिए, वन बाई टू सबका है, ठीक है, तो इसे भी देंगे तो one by two integration of sine x minus cos x divided by sine x plus cos x, ये डी एक्स, ठीक है। अब देखिए one by two d x का इंटीग्रेशन क्या होगा, यस एक्स हो जाएगा, प्लस वन बाई टू। अब देखिए ये हर बार इतनी बड़ी बड़ी टर्म लिखना इज वेरी हार्ड, तो हम क्या करेंगे, ये वन बाई टू और ये जो पूरी टर्म है इंटीग्रेशन ऑफ दिस, उसे हम आई ले लेते हैं, ठीक है। ये पूरा जो इंटीग्रेशन है, integration of sine x minus cos x divided by sine x plus cos x d x, हम उसे आई ले लेते हैं इंटीग्रेशन, और इसे ले लेते हैं इक्वेशन वन, ठीक है। तो अब हमें ये फाइंड करने के लिए, ये जो आंसर था उसका आंसर ये है, तो इसे फाइंड करने के लिए हमें आई की वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी। आई को मैं अलग से फाइंड कर लेता हूं। आई क्या है, ये रहा I, integration of sine x minus cos x divided by sine x plus cos x, ये हो गया हमारा डी एक्स, ठीक है। यहां तक आ गया समझ में। अब देखिए अगर मैं इसको t लेता हूं, अब अज्यूम करता हूं मैं सब्स्टिट्यूशन मेथड से, ठीक है, तो साइन एक्स का डेरिवेटिव कॉस आ गया, कॉस का डेरिवेटिव साइन आ गया, आ गया समझ में। तो हम क्या करेंगे, let sine x plus cos x dx is equal to dx नहीं, sine x cos x is equal to क्या करेंगे, t ले लेंगे, तो इज इक्वल टू आएगा यहां पे, ठीक है, इज इक्वल टू टी। क्या करेंगे यहां पे हम, sine x plus cos x is equal to t ले लेंगे, ठीक है। अब करें डेरिवेशन, तो साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, dx is equal to d t हो गया। आ गया समझ में। अब देखिए यहां पे तो साइन एक्स पॉजिटिव है, कॉस एक्स माइनस है, तो माइनस कॉमन ले लेते हैं यहां से, तो यहां पे हो जाएगा आपका sine x minus cos x dx is equal to dt हो गया। लेकिन क्या है, sine x minus cos x है, यहाँ पे माइनस है तो माइनस वो साइड लिख लूंगा तो ये प्लस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा। आ गया इतना समझ में? चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये देखिए क्या आ गया, sine x minus cos x d x is equal to minus d t. तो ये जो टर्म है हमारी, ठीक है, यहाँ पे इसको अब करेंगे तो ये जो आई था हमारा वो कुछ इस तरह से हो जाएगा, integration of sine x minus cos x d x is equal to minus d t, ये माइनस डी टी हो गया। और sine x plus cos x तो क्या है, ये रहा टी है, देखिए टी हो गया कि नहीं, तो यहां पे हो जाएगा टी। तो क्या होगा, ये माइनस बाहर आ जाएगा, integration of one by t d t. लेकिन वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, yes, log of mod t. तो क्या हो जाएगा यहां पे, minus log of mod t plus c. तो माइनस लॉग ऑफ टी क्या है, वेर is T, ये रहा sine x plus cos x. अब देखिए आंसर तो आ गया हमारा, लेकिन अभी भी अधूरा है। कैसे? ये इक्वेशन वन को फॉलो कीजिए, ये हमारा मेन आंसर था, तो इसमें जो ये आई वो आई की वैल्यू आई, ठीक है, ये हमारा आंसर नहीं आया, this is the value of I. तो ये आई की वैल्यू हम यहां रखेंगे इक्वेशन वन में, तो हमारा जो आंसर है वो कुछ इस तरह से हो जाएगा, वन बाय टू, यहां पे हम लिख सकते हैं from one, one by two x plus one by two, I की वैल्यू क्या है, yes, minus log of mod sine x plus cos x mod close plus c. आ गया समझ में? ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। कभी-कभी हम आई पर आके अटक जाते हैं कि नहीं, हमें नहीं अटकना, ये जो पूरा आंसर था हमारा equation one is our answer, तो आई की वैल्यू उसमें रखने के बाद जो आंसर आएगा वही हमारा मेन आंसर है। यहाँ पे माइनस आप बाहर लिख सकते हैं, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा one by two x minus one by two log of sine x plus cos x plus c, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है हमारे पास, integrate the function one by one minus tan x. Very easy, सबसे पहले तो हमें यही करना है, इंटीग्रेशन रख लेना है, one minus tan x d x. अब अगर इसको मैं टी लेता हूं तो डेरिवेशन करेंगे तो ऊपर तो कुछ है ही नहीं, क्या करेंगे, तो इसको हम सबसे पहले साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे, तो हमारा आंसर कुछ इस टाइप से होगा, ठीक है, One by one minus tan x को हम लिख सकते हैं sine x by cos x, ये dx हो गया, which is equal to integration of, ये कॉस यहां जाएगा तो आपका आंसर होगा cos x minus sine x, और ये कॉस नीचे था ऊपर चला जाएगा लास्ट में, सो कॉस एक्स हो गया, dx हो गया। आ गया समझ में? अब देखिए यहाँ पे क्या है, cos x minus sin x। अब अगर इसे मैं t लेता हूं तो cos x का डेरिवेशन करेंगे तो क्या आएगा, माइनस sin x, है ही नहीं, है ही नहीं, लेकिन sin x का करेंगे तो cos x है। तो हमें क्या चाहिए यहाँ पे, cos x के लिए डेरिवेशन के लिए हमें माइनस sin x चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे माइनस sin x ऐड कर देंगे, ठीक है। तो cos x का cos x रख रहे हैं यहाँ पे, माइनस sin x ऐड कर दिया। अब माइनस साइन एक्स किया तो प्लस भी तो करना पड़ेगा, जिससे हमारी टर्म जो है एट द एंड कैंसिल हो जाएगी। तो वापस देखिए cos x आ गया, नीचे हम cos x लिख लेते हैं, cos x minus sine x। So cos x का डेरिवेटिव माइनस साइन एक्स और plus sine x cancel, sine x का cos x, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक टर्म कम लग रही है, यहाँ पे देखिए एक पैर बन रही cos x minus sine x इसके जैसी, तो यहाँ पे भी एक पैर चाहिए, तो यहाँ पे हम कर लेंगे cos x कर लेंगे प्लस cos x करेंगे, ठीक है। क्यों करेंगे प्लस cos x बताता हूं अभी। ये देखिए ये डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अगर माइनस cos x करूंगा मैं, माइनस cos x करूंगा तो cos x भी चली जाएगी, तो वो हम नहीं चाहते, तो हमने क्या किया cos ऐड कर लिया, तो cos x plus cos x two cos x हो गया, लेकिन हमें तो एक ही cos चाहिए, तो टू को टू से डिवाइड कर लेंगे, तो यहाँ पे वन बाई टू कर लेंगे बाहर, तो हमारा two cos x by two सिर्फ cos x बचेगा। तो अब क्या करेंगे, ये पैर बना लीजिए यहाँ पे, ये पैर एक ये पैर, तो इसको डिवाइड करेंगे और इस पैर को डिवाइड करेंगे, यहाँ पे dx आ गया, ठीक है। तो अब देखिए इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर कुछ इस तरह से आएगा, वन बाई टू इंटीग्रेशन ही, अब तक इंटीग्रेशन नहीं किया हमने, ये डिवाइड कीजिए cos x minus sine x divided by cos x minus sine x, answer आ गया one plus cos x plus sine x divided by divided by cos x minus sine x, ये dx तो रखना ही है, भूलना नहीं है, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए वन का इंटीग्रेशन पॉसिबल है, ये थोड़ी बड़ी टर्म है, इसको अलग से इंटीग्रेशन दे देते हैं, तो इंटीग्रेशन मैंने यहाँ पे अलग से दे दिया, ये dx यहाँ पे है तो dx यहाँ भी तो चाहिए, तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे वन बाय टू, वन का इंटीग्रेशन x, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सी वन, क्यों सी वन बताऊँगा अभी, कांस्टेंट तो चाहिए इंटीग्रेशन किया तो। अब ये वाली जो टर्म है उसे हम क्या करेंगे, बहुत बड़ी टर्म है, अगर हम यहीं पे इंटीग्रेशन करते गए तो ये भी लिखना पड़ेगा बहुत बार, तो हम इसे पूरी टर्म को हम आई ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन एक गलती हमने की है, देखिए ये वन बाई टू पहले सबके लिए था, तो हमने इसे तो दिया इसे नहीं दिया, तो ये वन बाई टू यहां भी आएगा, ठीक है। तो वन बाई टू ये इंटीग्रेशन जो पूरी टर्म है हम उसे आई ले लेते हैं और इसे इक्वेशन वन ले लेते हैं। आ गया समझ में, ठीक है। अब देखिए ये जो हमें सिर्फ I find करना है इतना, तो हम यहाँ पे आई लिख लेंगे। What is I? Integration of cos x plus sin x divided by cos x minus sin x, ये dx हो गया, ठीक है। अब देखिए जो हमारा फंक्शन था मेन फंक्शन, उसका आंसर कौन सा है, ये है। अगर मैंने i की वैल्यू यहां पुट कर दी तो मुझे पूरे इंटीग्रेशन का आंसर मिल जाएगा। तो पहले i find कर लेंगे पूरा, तो वो आया, वो आंसर नहीं है, आंसर ये है। तो सबसे पहले i कैसे फाइंड करेंगे, ये देखिए cos x minus sin x को मैं t ले लेता हूं, cos x minus sin x is equal to t, करिए डेरिवेशन कीजिए, cos x का आएगा माइनस sin x और sin x का cos x आ जाएगा, which is यहाँ पे dx हो जाएगा, यहाँ पे dt हो जाएगा। अब देखिए तो पूरा पॉजिटिव है, इसको पूरा माइनस साइन बाहर निकाल लेंगे तो sin x plus cos x हो जाएगा, dx हो जाएगा, ठीक है। और ये माइनस बाहर निकल के वो साइड गया तो माइनस dt हो जाएगा। आ गया समझ में इतना? क्या किया, ये cos x को t, फिर डेरिवेशन तो ऊपर वाली टर्म आ गई, तो हमारी जो i है ये, ये कुछ इस तरह से बन जाएगी, cos x plus sin x dx is equal to minus dt, minus dt नहीं, मैं माइनस बाहर लिख लेता हूं, और ये जो माइनस है cos x minus sin x t है तो t नीचे आ गया, ठीक है। तो लेकिन वन अपॉन टी है, वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन तो हमें मालूम है क्या होता है, yes log of mod t, लेकिन माइनस भी बाहर है, लेकिन t की वैल्यू पहले तो log of mod t plus, देखिए इंटीग्रेशन किया, यहां मैंने c1 रखा था, यहां c2 रखा, ठीक है, आ गया समझ में, दो दो कांस्टेंट है, फिर लास्ट में हम c1 प्लस c2 को c बना देंगे एंडिंग आंसर में, तो ये हमारा i आ गया, आ गया समझ में। अब इस i को अगर मैं यहां रखूंगा तो पूरा आंसर आ जाएगा। चलिए इक्वेशन वन में रखते हैं i को। अगर इक्वेशन वन में रखेंगे तो हम ऐसे लिख सकते हैं फ्रॉम वन, वन क्या है देखिए वन बाई टू एक्स, तो मैं एक्स बाई टू भी लिख सकता हूं, plus c one plus one by two, I की वैल्यू क्या है ये रही, minus log of mod t, mod, लेकिन टी तो क्या है यहां पे, ये रहा cos x minus sine x mod close फिर क्या है, mod t close plus c two आ गया। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फ्रॉम वन, हमारा जो इंटीग्रेशन का आंसर था वो हो गया x by two, c one plus c two c हो जाएगा, लास्ट में सी लिख लेते हैं, ठीक है, c one plus c two is two. तो यहाँ पे हो जाएगा minus one by two, minus बाहर आ गया, तो log of mod cos x minus sine x mod close, तो दिस इज योर आंसर, ठीक है। हम कई बार आई लाके छोड़ देते हैं, आंसर आ गया, नहीं, equation one is your answer. क्यों? क्योंकि वहाँ से हमने पहले यहाँ से अज्यूम करके स्टार्ट करके ये आंसर लाए, ये आधा आंसर था, ये आधा आंसर है, तो इसको हम ऐड करेंगे यहाँ पे तो पूरा आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 34 देखिए क्या है, integrate the function square root of tan x divided by sine x into cos x. तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यस इंटीग्रेशन टेन एक्स लिख लेंगे यहाँ पे, divided by sine x into cos x कर लेंगे, ठीक है, डी एक्स। अब देखिए किसको अगर मैं अज्यूम कर रहा हूं तो ऊपर या नीचे, या ऊपर अज्यूम कर रहा हूं तो नीचे डेरिवेशन आ रहा है क्या, साइन एक्स का कॉस एक्स पास में है तो नहीं है, कॉस एक्स का साइन एक्स नहीं है। अब तो क्या करेंगे हम, ये जो टेन है उसको लेंगे, लेकिन टेन का भी अगर मैं डेरिवेशन कर रहा हूं, अभी कर रहा हूं, तो क्या आएगा टेन का डेरिवेशन, यस टेन के लिए हमारे पास सेक स्क्वायर आएगा डेरिवेशन करूँगा तो। तो यहाँ पे कुछ पॉसिबल है कि सेक आ सके, ट्राई करते हैं सेक लाने की, बताते हैं कैसे। देखिए अगर यहाँ पे ये टेन एक्स है, ठीक है, और ये साइन एक्स है कॉस एक्स है, तो वन बाय कॉस क्या होता है, सेक होता है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मुझे तो टेन का डेरिवेशन क्या चाहिए, सेक स्क्वायर चाहिए, मतलब यहाँ पे कॉस स्क्वायर होना चाहिए, तो कॉस से मल्टीप्लाई करूँगा, कॉस से डिवाइड करूँगा, तो sine x into cos x into cos x, यहाँ नीचे ही यहाँ कॉस से मल्टीप्लाई किया, यहाँ कॉस से डिवाइड किया, ठीक है, तो ultimately sine x cos x आ गया। क्यों कर रहा हूं फिर से बताता हूं, टेन का मैं डेरिवेशन करूँगा तो मुझे चाहिए क्या आएगा answer, yes sec square answer आएगा, लेकिन है ही नहीं, तो मुझे सेक स्क्वायर बनाना है, तो कैसे बनाएँगे, कॉस से मल्टीप्लाई कॉस से डिवाइड, क्यों, क्योंकि कॉस स्क्वायर अगर ऊपर जाता है तो आंसर आता है सेक स्क्वायर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये हमारी टर्म जो है कुछ इस तरह से हो जाएगी, tan x divided by sine by cos तो क्या होता है, टेन हो जाता है, तो ये टेन एक्स हो जाएगा यहाँ पे, आ गया समझ में। और ये कॉस स्क्वायर एक्स बना, लेकिन कॉस स्क्वायर एक्स ऊपर गया तो dx आ गया समझ में? ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन ऑफ यही टर्म है, ठीक है, यहाँ पे हम ले लेंगे tan x is equal to t ले लेते हैं, ठीक है, तो tan x का डेरिवेशन हो गया, ले यहाँ पे dt आ गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, देखिए tan x तो t है, तो tan x तो t, लेकिन रूट है तो उसको मैं वन बाय टू रख सकता हूं यहाँ पे। आ रहा है समझ में? देखिए ये tan x t, तो यहाँ पे t आ गया जिसकी पावर वन बाय टू है, नीचे भी tan x है तो यहाँ पे भी t आ जाएगा, ठीक है। Sec square x dx ये रहा जिसकी वैल्यू क्या है, dt है, तो यहाँ पे dt हो जाएगा। तो ये तो बहुत ईजी है, अगर मैं इसका इंटीग्रेशन कर रहा हूं तो t raise to one by two divided by t क्या हो जाएगा, t raise to minus one होगा ऊपर, तो हमारा अल्टीमेट आंसर आएगा t raise to minus one by two d t, ठीक है। अब इसका हमें इंटीग्रेशन करना है, तो अगर इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो आंसर फिर से प्लस वन ऐड होगी पावर में, तो आंसर आपका आ जाएगा t raise to one by two और नीचे भी वन बाय टू आ जाएगा। आ गया समझ में? लेकिन c भी तो है, c क्या है, कांस्टेंट भी रखना पड़ेगा, तो ये c हो गया यहाँ पे, तो t raise to one by two, लेकिन t की वैल्यू क्या है, यस tan x, t की वैल्यू है tan x, लेकिन पावर वन बाय टू है तो उसको हम तो रूट भी लिख सकते हैं, और वन बाय टू का टू ऊपर आ गया, तो two root tan x plus c, ठीक है। आ गया समझ में? फिर से समझा देता हूं क्या किया हमने। tan x का डेरिवेशन हमें पता है सेक होता है, तो सेक के लिए हमें कॉस चाहिए, तो कॉस मल्टीप्लाई किया, कॉस डिवाइड किया, क्यों? क्योंकि one by cos square x sec square होता है, साइन बाय कॉस टेन होता है, तो ये टी ले लिया, टी पुट कर लिया और इंटीग्रेशन कर लिया, ठीक है। ये सारी चीजें आपको प्रैक्टिस से आएंगी, आप हर बार फिर बड़ी टर्म लेके उसको टी ले लेंगे, वो हर बार मेथड काम में नहीं आएगी, बहुत जगह काम में आएगी, लेकिन कुछ कुछ जगह आपको सिंप्लीफाई भी करना पड़ेगा, ठीक है। Practice is the main thing. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या है question number 35, integrate the function. कुछ सोचे बिना direct integrate one plus log x whole square by x is d x, यहाँ पे डी एक्स। अब देखिए क्या कर सकते हैं हम, ये देखिए बड़ी टर्म, सोचिए वन प्लस लॉग एक्स को अगर मैं टी ले रहा हूं तो वन का जीरो, लॉग एक्स का क्या हो जाएगा one upon x, one upon x already है, तो this is the nice idea to take one plus log x as t, one plus log x is equal to t, ठीक है। वन का derivation zero, log x one by x d x is equal to d t, तो ये हमारा फंक्शन है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा, one plus log x is t, उसकी पावर टू है तो टी स्क्वायर, लेकिन one by x d x, one by x d x d t, बहुत इजी, टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होगा? टी स्क्वायर का t cube by three, t cube divided by three plus c, लेकिन टी की वैल्यू क्या है? वन प्लस लॉग एक्स, तो आंसर आ गया वन प्लस लॉग एक्स की power three divided by three plus c. चार लाइन में आंसर आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 देखिए, इंटीग्रेट द फंक्शन। क्या लिखेंगे? सबसे पहले इंटीग्रेशन कौन सा है function? X plus one into x plus log x power two divided by x. देखिए बड़ी टर्म क्या है? X plus log x, derivation करेंगे तो x का वन आएगा, वन दिख रहा है कहीं, यहां पे दिख रहा है। लॉग एक्स का one upon x, one upon x भी है, ठीक है। बाकी का इसको अभी रहने देते हैं, मोस्टली जो हमारा आंसर है वो आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, x plus log x is equal to t, यहां पे मैं लिख लेता हूं लेट, ठीक है, समझ में आ रहा है। X plus log x, x का डेरिवेशन वन, लॉग एक्स का one by x, d x is equal to d t. लेकिन ये थोड़ा अटपटा सा है। देखिए अगर मैं x को यहां मल्टीप्लाई करूं, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो x प्लस वन आ गया, देखिए x प्लस वन आ गया, तो यहां पे ऐसे हो जाएगा x plus one by x d x is equal to d t. X plus one by x, यहाँ डेरिवेशन के लिए, इंटीग्रेशन के लिए विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो रखा ही नहीं, तो d x, x plus one by x d x, d t हो गया, x प्लस लॉग एक्स तो टी है, तो ये हमारा फंक्शन कुछ इस तरह बन जाएगा, x plus one by d x, तो यहाँ पे डी टी हो जाएगा, ये तीनों term, x plus log x is t, तो टी स्क्वायर हो गया, पावर टू है तो टी स्क्वायर डी टी, ये क्या हो गया t square d t. Integration करेंगे, टी स्क्वायर का integration very easy, t cube by three plus c, लेकिन टी की वैल्यू तो क्या है यहाँ पे, टी की वैल्यू है x प्लस लॉग एक्स, तो हो जाएगा x plus log x to the power three divided by three plus c. आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्या है क्वेश्चन नंबर 37 देखिए, integrate the function x cube into sine of tan inverse x raise to four divided by one plus x raise to eight. क्या करेंगे, सबसे पहले तो इंटीग्रेशन ही रख लीजिए, x cube into sine of tan inverse x raise to four divided by one plus x raise to eight, ठीक है, ये एट है। अब देखिए यहाँ पे मैं किसको लूं, सबसे बड़ी टर्म तो ये इतनी बड़ी टर्म है, लेकिन यहाँ भी मल्टीप्लीकेशन है, आप ऐसे डिवीजन भी नहीं कर सकते। साइन है, साइन का हमें पता है derivation, tan inverse, tan inverse x का भी पता है, बताता हूं। यहाँ पे देखिए टेन इनवर्स एक्स का होता है, यहाँ पे tan inverse x raise to four है, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक्स का बता रहा हूं अभी। क्या होता है, yes one by one plus x square, ये होता है टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेशन, ठीक है। D by d x of tan inverse x क्या होता है, one by one plus x square है, one by one plus x square, x raise to eight है, वो तो यहाँ पे मैनेज हो जाएगा, देखिए पावर है, आ गया समझ में। तो मैं टेन इनवर्स एक्स को क्या लूंगा, टी लेंगे हम, ठीक है। तो करते हैं यहाँ पे हम let tan inverse x raise to four है, उसे टी ले लेते हैं, आ गया समझ में। ये फॉर्मूला का यूज कीजिए, वन बाय वन प्लस ये एक्स है उसका स्क्वायर करेंगे तो ये हमारा पूरा एक्स हो गया, ये वाला, ठीक है। तो ये एक्स उसका स्क्वायर करेंगे, one by one plus x square d x is equal to d t, ठीक है। तो क्या हो गया, one by one plus four to the power two, तो एक्स रेस टू एट हो गया। आ गया समझ में, x raise to x eight d x is equal to d t, ये तो हो गया यहाँ पे, वेरी इजी। लेकिन ये x है, पूरा x रेस टू फोर है, उसका भी डेरिवेशन करना पड़ेगा। X फोर है, x की पावर फोर क्या होगा, फोर एक्स क्यूब होगा, जो यहां पे होगा one by one plus x square, और यहां पे डेरिवेशन करना पड़ेगा फोर एक्स क्यूब, ठीक है, फोर एक्स क्यूब। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक्स क्यूब है तो यहाँ पे सिर्फ एक्स क्यूब लिखेंगे और फोर हम यहाँ पे लेके जाएंगे तो फोर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी टर्म, एक ये, एक ये और डी एक्स, यहाँ पे डी एक्स, ये पूरा डी टी बाई फोर हो गया। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, हमारी जो ये टर्म है इसको हम यहाँ पे लिखते हैं integration of x cube by one plus x raise to x d x is equal to d t by four, d t by four, तो वन बाय फोर मैं बाहर लिख लेता हूं, बच क्या गया, sine of, sine of tan inverse x, तो sine of Tan inverse x raise to four तो टी है, तो साइन टी आ गया समझ में, साइन टी हो गया। तो ये वन बाय फोर साइन का इंटीग्रेशन कॉस एक्स नहीं माइनस कॉस एक्स होता है, साइन का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स, तो साइन टी का minus cos t plus c, ठीक है। तो हो गया one by four minus one by four हो गया कॉस टी की वैल्यू ये रही tan inverse x raise to four plus c आ गया, ठीक है। फिर से समझा देता हूं क्या किया, ये tan inverse x raise to four को टी लिया, tan इनवर्स एक्स का फॉर्मूला पता है one upon one plus x square, लेकिन एक्स हमारा एक्स रेस टू फोर है तो उसकी power x square, x raise to four की टू पावर, तो एक्स रेस टू एट हो गया, लेकिन एक्स का भी तो डेरिवेटिव होगा, एक्स रेस टू फोर है तो फोर एक्स क्यूब हो गया उसका डेरिवेशन, लेकिन यहाँ पे एक्स क्यूब है, फोर नहीं चाहिए, फोर को वो साइड लेके गए, सारी वैल्यूज यहाँ पे पुट कर ली, आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 38 देखते हैं क्या है। Integration of this function equals to, इन चारों में से क्या आंसर होगा, क्या है फंक्शन हमारा, लिखते हैं। देखिए integration of tan x raise to nine plus tan raise to x into log of tan base e d x divided by, क्या है डिवीजन में, x raise to ten plus tan raise to x. अब इसका हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे, कैसे बता दें, इसको मैं टी ले लूंगा, x raise to ten plus tan raise to x. अब क्यों इसी को टी लिया, ये तो इतनी बड़ी टर्म है, बड़ी टर्म को क्यों नहीं लिया, अभी बताता हूं। अगर मैं इसे लेता हूं तो इसका डेरिवेशन कीजिए, क्या आंसर आएगा, एक्स रेस टू एट, कुछ है ही नहीं यहाँ पे, ऑप्शंस में भी नहीं है, यहां भी नहीं है, तो हम ये टर्म है उसको लेंगे टी, तो डेरिवेशन करने पर ten into x raise to nine मिलेगा जो यहां भी है, ठीक है, plus tan raise to x, इसका डेरिवेशन कैसे करेंगे, हमें पावर में नंबर पता है लेकिन पावर में वेरिएबल का बताता हूं। ए रेस टू एक्स है अगर, और उसका मैं d by d x means derivation करूंगा तो डेरिवेटिव आएगा a raise to x into log of a base e, तो a raise to x is tan raise to x, ठीक है, ए इज कांस्टेंट, तो ये फॉर्मूला है जो आपको यहाँ पे यूज करनी है, ठीक है। तो ए रेस टू एक्स आएगा means tan raise to x into log of tan base e d x is equal to d t. पूरी टर्म आ गई, देखो ये पूरी की पूरी टर्म आ गई यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो है इंटीग्रेशन हम इस तरह लिख सकते हैं, this whole term is d t और नीचे क्या है? टी, लेकिन वन बाई टी तो क्या होता है? Log of mod t plus c, ठीक है। तो लॉग वाला आंसर कहाँ है? एक ही आंसर है, यही आंसर होगा। कैसे? Log of what is t, ten x raise to ten plus ten raise to x plus c. अब यहाँ पे मॉड नहीं है, लेकिन मॉड तो पॉजिटिव होता है, तो यही आंसर आएगा हमारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं क्या है। Integration of dx divided by sine square x into cos square x equals, इन चारों में से क्या होगा देखते हैं, अभी सॉल्व करते हैं इसे। सबसे पहले तो जो हमारा इंटीग्रेशन है वो लिख लेते हैं। नीचे क्या है? Sine square x into cos square x. अब ये dx को मैं यहां लिख लेता हूं, और यहाँ पे 1 लिख सकते हैं हम, 1 इंटू dx, dx एक ही बात है। अब देखिए ये sine square x cos square x है, साइन कॉस में ऑलरेडी है, लेकिन आंसर जो है हमारे सारे टेन कॉट में है, ठीक है, ये टेन में है, तो क्या हम इसे टेन में कन्वर्ट करें? नहीं, क्यों? क्योंकि कन्वर्ट करेंगे साइन कॉस को तो यहाँ पे मान लीजिए मैंने इसे कॉस स्क्वायर से डिवाइड किया और कॉस स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो टेन तो आ जाएगा, लेकिन कॉस की पावर 4 हो जाएगी, तो वो एक डिफिकल्ट वे है। हम क्या करेंगे, इस 1 को हम लिख सकते हैं कुछ इस तरह, देखिए 1 is sine square x plus cos square x, 1 की जगह पे ये लिख सकते हैं, हाँ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है, sine square x into cos square x d x, ठीक है। अब इस टर्म को डिवाइड कर दीजिए दोनों के साथ, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, integration of sine sine cut हो जाएगा, बचेगा 1 by cos square x plus cos cos cut हो जाएगा 1 by sine square x d x, ठीक है। अब देखिए दोनों प्लस में आ गई, डिवीजन मल्टीप्लीकेशन चला गया। 1 बाय कॉस को हम क्या लिख सकते हैं, यस कॉसेक लिख सकते हैं, cosec square, sorry sine square x को हम लिख सकते हैं 1 बाय कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो ये आगे कर लिया हमने, प्लस 1 बाय कॉस को तो सेक स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं, डी एक्स हो गया यहाँ पे। अब कॉसेक स्क्वायर एक्स की फॉर्मूला क्या होती है इंटीग्रेशन की, यस पता है हमें, माइनस कॉट एक्स होता है, और सेक का इंटीग्रेशन, सेक स्क्वायर एक्स का integration is tan x plus c. ढूंढिए माइनस कॉट एक्स कहाँ है, सब यहाँ पे भी माइनस कॉट एक्स है, यहाँ पे भी है, लेकिन ये टू एक्स है, लेकिन हमारे पास तो माइनस है, तो tan x minus cot x plus c, ये रहा हमारा ऑप्शन, ठीक है। ये नहीं आएंगे, क्यों, प्लस साइन है यहाँ पे तो मल्टीप्लाई है, ये तो आएंगे ही नहीं। ये रहा tan x minus cot x plus c, आ गया आंसर। तो आपको याद रखना है जब भी ऐसे साइन कॉस नीचे मल्टीप्लीकेशन में हो, दोनों साइन कॉस मल्टीप्लीकेशन में, ऊपर कुछ भी ना हो, तो वन की जगह आप ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज करेंगे, डिवीजन करेंगे और आपका आंसर वेरी इजीली आ जाएगा। आई होप कि आज जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए आपको समझ में आ गए होंगे। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप रिवीजन कीजिए, नोट्स बनाइए और प्रैक्टिस कीजिए। कहां से? From your favourite free learning platform LearnoHub से, जो फ्री है पर बेस्ट है।